बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फैशन डिज़ाइनर्स, कैसे हैं? आज इस वीडियो में 6kali patticote ki stitching बताएंगे। पिछली वीडियो में इसकी कटिंग कपड़े पे करना बताई थी और उससे पिछली वीडियो में पेपर पे कटिंग करना बताई थी। दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये बड़ी वाली कलियों के दो पीस हैं जो आगे पीछे आएंगे। ये छोटी वाली कलियों के दो पीस हैं और ये छोटी वाली कलियों के ये दो पीस हैं। ये हमने पट्टियाँ frill के लिए कट की हैं, इसकी हम frill बनाएंगे। और ये पेटीकोट की बेल्ट है। अब इन तीन कलियों को हटा देते हैं। ये कपड़े की सीधी साइड है और ये कपड़े की उल्टी साइड है। उल्टी साइड पे हमने मार्क लगा दिए हैं। ये कपड़े की तिरछी साइड है और ये कपड़े की सीधी साइड है और ये कपड़े की तिरछी वाली साइड है। कलियों को इस तरीके से जॉइंट करना है। एक कली का कपड़ा तिरछा आएगा और एक कली का कपड़ा सीधा आएगा। ऐसे ही दूसरी वाली कली का भी कपड़ा ज्वाइन करेंगे। ये कपड़ा तिरछा है और ये कपड़ा इसका सीधा आ रहा है। इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे। बस ये जो मार्क हमने लगाए हैं इसी मार्क पे सिलाई लगा देंगे। अब बस फटाफट से सिलाई लगा लेते हैं। दोनों साइडों पे ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए स्टिच लगाना है। दूसरी साइड पे भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही पेटीकोट की बैक वाली कलियां भी जोड़ लेंगे। देख सकते हैं ये हमने दोनों साइडों पे सिलाइयाँ लगा ली हैं। इसको ओपन कर देते हैं। दूसरी वाली कलियां भी हमने बिल्कुल सेम तरीके से जॉइन कर ली हैं। बिल्कुल एक बराबर करके दोनों को बिछा लेंगे। ये कपड़े की उल्टी साइड है और ये कपड़े की उल्टी साइड है। अंदर की साइड से ये कपड़ा सीधा है। अब ये जो मार्क लगाए हैं इन्हीं मार्कों पे सिलाई लगाना है। इस साइड हमें 2 इंच छोड़कर सिलाई लगाना है। दूसरी साइड पे पूरे में सिलाई लगाना है। इस साइड पे 2 इंच छोड़कर सिलाई लगाना है। इस साइड पे हम ऊपर से स्टिच लगाएंगे जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं। इस वाली साइड पे सिलाई यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे। stitching से रिलेटेड कोई भी डाउट हो हमसे बात कर सकते हैं। Instagram link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब ये सिलाई तो लग गई है। इस कपड़े को हमें इस तरीके से पकड़ना है। यहाँ से इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। पहले एक बार फोल्ड करेंगे, फिर दोबारा से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, सिलाई लगा देंगे। किनारे पे हमें सिलाई लगाना है। इस तरीके से इसको घुमा देंगे। सुई की नोक कपड़े में ही रहना चाहिए। इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे, सिलाई लगा देंगे।
बस अब ये सिलाई तो लग गई है। देख सकते हैं हमने इस साइड भी सिलाई लगा ली है और हमने इस साइड भी सिलाई लगा ली है। अगर पेटीकोट का कपड़ा नीचे से या ऊपर से थोड़ा बहुत आगे पीछे हो, मतलब थोड़ा ऊंचा नीचा हो, तो इसको काट कर निकाल सकते हैं। मतलब कपड़े को बिल्कुल एक बराबर कर लें। अब हम पेटीकोट में बेल्ट लगाएंगे। ये बेल्ट का सीधा कपड़ा है और ये बेल्ट का उल्टा कपड़ा है। यहाँ से हमें कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है। कपड़े को हमें इस तरीके से दो बार फोल्ड करना है। इस पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद बेल्ट हमारी इस तरीके से आएगी। ये पेटीकोट का उल्टा कपड़ा है और ये बेल्ट का उल्टा कपड़ा है। इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। पहले हम ये वाली सिलाई लगा लेते हैं। ये सिलाई तो हमने लगा ली है। ये पेटीकोट का उल्टा कपड़ा है और ये बेल्ट का उल्टा कपड़ा है। इस तरीके से दोनों को मिलाकर रखेंगे, सिलाई लगा देंगे। ये जो मार्क हमने लगाया है इसी मार्क पे सिलाई लगाएंगे। बस हमें हाफ इंच का दबाव लेते हुए सिलाई लगाना है। पूरे घेरे में हमें ऐसे ही सिलाई लगा लेना है। stitching सीखना काफ़ी इजी है, बस इसके लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। इसीलिए हम एक ही वीडियो में कटिंग एंड stitching नहीं बता रहे हैं, क्योंकि लेडीज़ लोगों के पास ज़्यादा टाइम होता नहीं है, वो अक्सर घर के कामों में बिज़ी रहती हैं। तो बस ये सिलाई का कोर्स करने के लिए एक घंटा ही चाहिए है। एक घंटा तो कोई भी डेली लाइफ में निकाल ही सकता है। और किसी के कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो मैं उसकी हेल्प करूँगी। इंस्टाग्राम पे हमसे बात करें। अभी हम एक इंच तक सिलाई नहीं लगाएंगे, ये सिलाई हम बाद में लगाएंगे। धागे को कट कर देंगे। वन इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है सारा कपड़ा कट कर देंगे। कपड़े को रॉन्ग साइड पे दो बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे। पहले हमने एक बार फोल्ड किया, फिर हमने इस तरीके से दूसरी बार फोल्ड किया। इस पर सिलाई लगा देंगे। अब ये सिलाई तो लगा दी है, धागे को कट कर देंगे। अब ये जो इसकी सिलाई रह गई थी इस पे सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे हम पक्के करके डबल सिलाई लगाएंगे। अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। इसको हमने सीधा कर लिया है। ये पेटीकोट की सीधी साइड है।
यहाँ से हमें इसको हाफ इंच इस तरीके से फोल्ड करना है, फिर इस तरीके से हमें फोल्ड कर देना है और ये जो मार्जिन है वो ऊपर की साइड रहेगा। इस तरीके से पूरी बेल्ट पे हमें सिलाई लगा देना है इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए। जब मैं बेल्ट की सिलाई लगा रही थी मुझे पता ही नहीं चला, वीडियो शूट नहीं हुई, बस ये थोड़ी सी सिलाई ही रह गई थी, बस मैं अंधाधुंध वीडियो बनाई जा रही थी। देख सकते हैं ये बेल्ट लग गई है, ये इसका नेफा बन गया है। अब नीचे की साइड हमें frill लगाना है। अगर आपका कपड़ा नीचे से एक बराबर नहीं है तो इसको कट करके एक बराबर कर सकते हैं, लेकिन हमारा कपड़ा बिल्कुल सही है, एक बराबर है। ये इसकी पट्टियां हैं जो हमने कट की थी। इन पट्टियों की लेंथ हमने ली है फोर इंच। इन पट्टियों की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। इन पट्टियों को हमें ज्वाइंट करना है। ये इसका सीधा कपड़ा है, ये इसका सीधा कपड़ा है और ये भी इसका सीधा कपड़ा है। इस तरीके से हमें इस पर सिलाई लगा देना है। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देना है। दोनों पट्टियों को जोड़कर इस पट्टी की विड्थ हो गई है 88 इंच, क्योंकि एक पट्टी की विड्थ 44 इंच थी। इस तरीके से पट्टी को हमें फोल्ड कर देना है। कपड़े की उल्टी साइड अंदर की साइड रहेगी। वैसे तो ऐसे भी frill बना सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को frill बनाना आसानी से बता रही हूँ ताकि frill बिल्कुल एक बराबर आए। बस हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस सीधी सी सिलाई लगा देना है पूरी पट्टी पर। ये frill बनाने का बहुत ही इजी तरीका बता रही हूँ ताकि बिगनर्स को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। पूरी पट्टी पे स्टिच लग गई है। टू इंच की दूरी पे मार्क लगा लेंगे। पूरी ही पट्टी पे ऐसे ही मार्क लगा लेंगे। ये मार्क हम प्लेटों के लगा रहे हैं क्योंकि हमें इसमें frill में प्लेट डालना है। इस तरीके से मार्क लगाने से प्लेट बिल्कुल बराबर आती हैं, frill में अच्छी फिनिशिंग आती है और कोई भी आसानी से प्लेट डाल लेगा, frill बना लेगा इस तरीके से। बस हमें इस तरीके से प्लेट्स डालते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। जैसे हम शलवार में प्लेट्स डालते हैं बिल्कुल सेम तरीके से इसमें भी प्लेट्स डालना है। कोई ऐसी बात नहीं है कि ये frill है इसमें अलग तरीके से प्लेट डाली जाएंगी और शलवार में अलग तरीके से प्लेट डाली जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे शलवार में प्लेट्स डालते हैं बिल्कुल वैसे ही इसमें भी प्लेट डालेंगे। पूरी पट्टी पे हमें ऐसे ही प्लेट डाल लेना है। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे भी हमसे बात कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी आमना बुटीक के नाम से ही है। Instagram link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
ये frill तो बन चुकी है, देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है, कितनी क्यूट सी लग रही है ये frill. इसको नाप कर देख लेंगे, ये छोटी तो नहीं आ रही है। देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। इस frill की लेंथ कितनी है वो बता देती हूँ। इस frill की लेंथ है टू इंच। स्टिच लगने के बाद ये frill one and half inch की रह जाएगी, क्योंकि हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा। ये पेटीकोट की सीधी साइड है, इस तरीके से frill को हमें रखना है। इस तरीके से मिलाते हुए इसको रखना है पेटीकोट से और इस पर सिलाई लगा देंगे। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाना है। पूरे घेरे में हम ऐसे ही frill को जॉइंट करेंगे। पेटीकोट में तो वैसे भी frill लगाई ही जाती है, लेकिन आजकल बहुत फैशन में चल रही है frill. कोई आस्तीनों में लगा रहा है frill तो कोई प्लाजो में लगा रहा है frill, लेकिन frill अच्छी लग रही है लगी हुई। सिंपल से सादे से सूट का लुक ही चेंज हो जा रहा है frill लगकर। काफ़ी अच्छा और स्टाइलिश लुक देगा अगर आप सादे सूट में frill लगाएंगे। दुपट्टे में भी frill लगा सकते हैं, दुपट्टे में भी आजकल फैशन में चल रही है frill. नेट के दुपट्टे में frill लगाना बताया है मैंने, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वीडियो देख सकते हैं। दुपट्टा काफ़ी प्यारा लगता है frill लगकर, ऐसा लगता है दुपट्टा बिल्कुल रेडीमेड है, कोई बता ही नहीं सकता हमने दुपट्टे को घर पर तैयार किया है। अब इन दोनों किनारों को हमें इस तरीके से पकड़ना है। यहाँ पे हमें इसकी सिलाई रोक देना है, अभी धागा कट कर लेना है। पहले हम ये सिलाई लगा लेंगे। बस हमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाना है। ये सिलाई तो लग गई है। अब ये जो थोड़ी सी सिलाई रह गई थी यहाँ पे सिलाई लगा देंगे, इसको पक्का कर देंगे। बस अब फटाफट से ये सिलाई भी लगा लेते हैं। अब बस इसके बाद हमें एक सिलाई और लगाना है। बस ये फिर सिक्स कली वाला पेटीकोट बनकर तैयार हो जाएगा। ये सिलाई लग गई है। अब इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे, यहाँ पर एक सिलाई चढ़ाकर लगा देंगे। इसका जो ये कपड़ा है इसको ऊपर की साइड रखेंगे। बस हमें किनारे पे सिलाई लगाना है, इसको चढ़ाकर सिलाई लगाना बोलते हैं। मार्जिन को हमें ऊपर की साइड रखना है। ध्यान से देखिए, ये जो मार्जिन है इसको हमें ऊपर की साइड रखना है और इस पर सिलाई लगा देना है। पूरे घेरे में हमें ऐसे ही सिलाई लगाना है।
ब्यूटीफुल फैशन डिज़ाइनर, देखिए मैं आपके खातिर कितनी मेहनत कर रही हूँ। इस टाइम रात के बारह बज के उन्नीस मिनट हो रहे हैं और मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। तो इतनी मेहनत के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करना तो बनता ही है ना। बस अब ये सिलाई तो लगने ही वाली है और ये सिलाई यहीं पे कंप्लीट होती है। अभी मैं टेरेस पे गई थी तो बहुत ही अच्छी हवा चल रही है, मूड एकदम फ्रेश हो गया। इसकी ये जो बेल्ट है यहाँ पे नाड़ा डलेगा। देख सकते हैं पेटीकोट का लुक frill लगने के बाद कितना अच्छा लग रहा है। सिंपल कुर्ती में भी अगर frill लगाएंगे तो लुक बहुत अच्छा आएगा। फैशन डिज़ाइनर्स अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।